कक्षा 10 और द्वाला के बोर्ड परीक्षाओं के लिए रणनीति और प्रेरणादायक विचार। कक्षा 10 और 12 की बोर्ड की बोर्ड परीक्षा की तैयारी के लिए अनुशासन, योजना और प्रेरणा का सही मिश्रण आवश्यक है। यहाँ एक विस्तृत योजना दी गई है जिसमें प्रेरणादायक विचार भी शामिल है। 1. एक यथार्थवादी समय सारिणी बनाएँ। दिन की योजना बनाएँ। अपने दिन को छोटे-छोटे अध्ययन सत्रों में विभाजित करें जिनके बीच छोटे-छोटे ब्रेक हों। पोमोडोरो तकनीक का उपयोग करें। 25 मिनट तक फोकस्ड पढ़ाई करें और फिर 5-5 मिनट का ब्रेक लें। विषयों को प्राथमिकता दें। कठिन विषयों को तब पढ़ें जब आपका दिमाग सबसे ताजा हो। हल्के विषयों को दिन के बाद के समय में पढ़ने के लिए रखें। साप्ताहिक समीक्षा करें। हर हफ्ते आपने जो सीखा है उसे दोहराने के लिए समय निर्धारित करें। निरंतरता महत्वपूर्ण है। प्रेरणा। बिना योजना के लक्ष्य केवल एक इच्छा है। बड़े कामों को छोटे आसान लक्ष्यों में तोड़ें और जब भी कोई लक्ष्य पूरा करें तो अपनी सफलता का जश्न मनाएँ। यह आपको आपकी बड़ी सफलता के करीब ले जाएगा। 2. पिछले वर्षों के प्रश्न पत्रों का अभ्यास करें। परीक्षा की तरह अभ्यास करें। नियमित रूप से पिछले वर्षों के बोर्ड परीक्षा के प्रश्न पत्र परीक्षण परीक्षा की तरह हल करें। समय का ध्यान रखें। इससे आप प्रारूप से परिचित होंगे और समय का सही ढंग से प्रबंधन कर सकेंगे। कमजोर क्षेत्रों की पहचान करें। पेपर हल करने के बाद अपनी गलतियों की समीक्षा करें। जिन विषयों में कठिनाई हो उन पर अधिक ध्यान दें। प्रेरणा। सफलता छोटे-छोटे प्रयासों का परिणाम होती है जो दिन प्रतिदिन दोहराए जाते हैं। हर पेपर जो आप हल करते हैं वो आपकी आत्मविश्वास बढ़ाता है और आपको परीक्षा में महारत हासिल करने के करीब ले जाता है। 3. केवल याद न करें, अवधारणाओं पर ध्यान दें। वाक्यों को समझें। हर विषय के पीछे के सिद्धांतों को समझने पर ध्यान दें, खासकर गणित और विज्ञान जैसे विषयों में। इससे आप जानकारी को विभिन्न प्रकार के प्रश्नों पर लागू कर सकेंगे। सक्रिय रूप से अध्ययन करें। निष्क्रिय रूप से पढ़ने के बजाय नोट्स बनाएँ, माइंड मैप्स बनाएँ या किसी और को विषय सिखाएँ। सिखाना जानकारी को बनाए रखने का एक शक्तिशाली तरीका है। प्रेरणा। जी।
सीखने की खूबसूरती यह है कि इसे कोई आपसे छीन नहीं सकता। दीर्घकालिक समझ पर ध्यान दें, जो न केवल आपको परीक्षा में मदद करेगा, बल्कि भविष्य के लिए एक मजबूत नींव भी बनाएगा। चार, अध्ययन और विश्राम के बीच संतुलन बनाए रखें। निर्धारित ब्रेक लें। अपनी दिनचर्या में विश्राम का समय शामिल करें। छोटे छोटे टहलने जाएं, गहरी साँसें लें या तनाव कम करने के लिए ध्यान करें। अच्छी नींद लें। देर रात तक पढ़ाई करने के लिए नींद की बलि न मायरा। सुबह एक ताजा दिमाग रात की थकी हुई पढ़ाई से ज्यादा प्रभावी होता है। दाढ़ा प्रेरणा। विश्राम आलस्य नहीं है, यह वह तेल है जो इंजन को सुचारू रूप से चलाने में मदद करता है। और जब आपका मन और शरीर तरोताजा होते हैं, तब आप सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हैं। ब्रेक को बैटरी रिचार्ज करने के रूप में देखें। पांच, विजुअल टूल्स और अध्ययन के साधनों का उपयोग करें। फ्लैश कार्ड, जीव विज्ञान या इतिहास जैसे विषयों के लिए फ्लैश कार्ड बनाएँ ताकि आप जल्दी से दोहरा सकें। मेमोरी ट्रिक्स, सूचियों, सूत्रों या तिथियों को याद रखने के लिए मेमोरी ट्रिक्स का उपयोग करें, जैसे गणित के लिए BODMAS, bracket order, division, multiplication, addition, subtraction. Apps का उपयोग करें। टेक्नोलॉजी का उपयोग करें, जैसे शैक्षिक ऐप्स, ऑनलाइन मॉक टेस्ट या वीडियो ट्यूटोरियल्स, ताकि पढ़ाई और मजबूत हो सके। प्रेरणा। सीखना कभी थकावट नहीं लाता। चाहे ऑनलाइन ट्यूटोरियल हो या रंगीन चार्ट, जो भी उपकरण मददगार हो उनका उपयोग करें। उद्देश्य यह है कि पढ़ाई को रोचक और प्रभावी बनाएँ। छह, सकारात्मक रहें और प्रेरित रहें। सफलता की कल्पना करें। खुद को वह परिणाम प्राप्त करते हुए कल्पना करें जो आप हमेशा से चाहते थे। सफलता की कल्पना करने से कठिन समय में प्रेरणा मिलती है। सकारात्मक बातें बोलें। हर दिन सकारात्मक वाक्यों से शुरुआत करें, जैसे मैं अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने में सक्षम हूं या मैं हर दिन मैं इसमें बेहतर हो रहा हूं। अध्ययन डायरी रखें। अपनी रोज की छोटी छोटी उपलब्धियाँ लिखें। एक छोटी सफलता भी आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करेगी। प्रेरणा। आ आपकी मानसिकता आपकी सफलता का निर्धारण करती है। खुद पर विश्वास करें। आपके विचार आपकी वास्तविकता बनाते हैं। अगर आप सोचते हैं कि आप कर सकते हैं तो आप जरूर करेंगे। सत ध्यान भटकाने वाली चीजों से दूर रहें। डिजिटल अनुशासन, सोशल मीडिया या उन ऐप्स के नोटिफिकेशन बंद कर दें जो आपको विचलित कर सकते हैं। यदि आवश्यक हो तो उन अध्ययन केंद्रित ऐप्स का उपयोग करें जो पढ़ाई के दौरान ध्यान भटकने से बचाते हैं। स्पष्ट सीमाएँ तय करें। अपने दोस्तों और परिवार को अपनी अध्ययन समय के बारे में बताएँ ताकि वे आपको परेशान न करें। अपने अध्ययन क्षेत्र को व्यवस्थित और साफ रखें ताकि ध्यान भटके नहीं। प्रेरणा। और।
अनुशासन वह पुल है जो लक्ष्यों और उपलब्धियों को जोड़ता है। ध्यान भटकने की इस दुनिया में फोकस रखना एक अद्भुत ताकत है। अपने लक्ष्य पर नजर रखें और समय बर्बाद करने वाली चीजों से दूर रहें। आठ, नियमित पुनरावृत्ति महत्वपूर्ण है। रोजाना पुनरावृत्ति करें। आपने जो सीखा है उसे रोज दोहराएँ। बार-बार किसी विषय को देखना उसे आपके दिमाग में पक्का कर देता है। समझदारी से दोहराएँ। विभिन्न विषयों के लिए विभिन्न तकनीकों का उपयोग करें। सैद्धांतिक विषयों के लिए मुख्य बिंदुओं पर ध्यान केंद्रित करें। व्यावहारिक विषयों के लिए प्राणबोस्क दोहरा। प्रेरणा। अभ्यास ही सीखने की जननी है। जितना अधिक आप पुनरावृत्ति करेंगे उतनी ही बेहतर तैयारी आप परीक्षा के लिए करेंगे। नाइन, गलतियों से डरे नहीं, गलतियों से सीखें। अभ्यास के दौरान जब भी आप गलती करें तो निराश न हो। हर गलती छिपा हुआ सबक है जो आपको परीक्षा से पहले ध्यान केंद्रित करने में मदद करेगा। दृढ़ रहे। अगर कोई विषय चुनौतीपूर्ण है तो उससे बचे नहीं। शिक्षकों, दोस्तों या ऑनलाइन संसाधनों से मदद लें। लगातार प्रयास ही सफलता की कुंजी है। प्रेरणा। आह, असफलता दोबारा शुरू करने का अवसर है, इस बार और अधिक बुद्धिमानी से। हर बाधा जो आप पार करते हैं वह आपको मजबूत बनाती है। सीखने की प्रक्रिया को अपनाएँ जिसमें गलतियाँ भी शामिल हैं। दस, स्वस्थ रहें और हाइड्रेटेड रहें। संतुलित आहार लें। ब्रेन बूस्टिंग खाद्य पदार्थ जैसे फल, मेवे और हरी सब्जियाँ खाएँ। बहुत ज्यादा जंक फूड खाने से बचें जो आपको सुस्त बना सकता है। पानी पिएँ। पूरे दिन पर्याप्त मात्रा में पानी पिएँ। हाइड्रेटेड दिमाग बेहतर काम करता है। प्रेरणा। शाई। आपका शरीर वह एकमात्र स्थान है जहाँ आपको रहना है। अपने शरीर का ख्याल रखें और यह आपके दिमाग का ख्याल रखेगा। शारीरिक स्वास्थ्य मानसिक स्पष्टता के लिए आवश्यक है। ग्यारह, बड़े लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करें। लघुकालिक और दीर्घकालिक लक्ष्य। समझें कि आपकी बोर्ड परीक्षा आपके जीवन का केवल एक पड़ाव है। चाहे आप इसमें उत्कृष्ट बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी के लिए और ज्ञान प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल LearnWithAKB को फॉलो करें। यहाँ आपको आने वाली बोर्ड परीक्षाओं से जुड़े महत्वपूर्ण टिप्स और अध्ययन सामग्री मिलेगी। आपके सपनों की उड़ान के लिए हमारे साथ जुड़े रहें।